Narcotics control bureau ने क्रूज ड्रग्स केस में आर्यन के पकड़े जाने के बाद अपनी जांच का दायरा काफी बढ़ा दिया है। इन दिनों शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान जेल के सलाखों के पीछे है। अब इस मामले में चंकी पांडे की बेटी एक्ट्रेस अनन्या पांडे भी NCB के रडार पर आ गई है। अभिनेत्री अनन्या पांडे का ड्रग्स केस से संबंध का खुलासा आर्यन खान के साथ कथित WhatsApp चैट से हुआ है। गौरतलब है कि NCB को आर्यन के फोन से जो WhatsApp chats मिले हैं, उनमें अनन्या के साथ गांजा से लेकर ड्रग पेडलर के लेकर भी बातचीत है। इन चैट्स के बिना पर ही NCB को शक है कि अनन्या ने आर्यन के लिए ड्रग्स की व्यवस्था की है। बताया जाता है कि अभी तक अनन्या से जो भी पूछताछ हुई है उससे NCB संतुष्ट नहीं है। अनन्या ने अधिकतर सवालों को या तो टाल गई या फिर यह कहकर जवाब दे दिया कि उन्हें ठीक से याद नहीं है। NCB को शक है कि अनन्या पांडे के कहने पर एक सेलिब्रिटी का नौकर आर्यन खान को ड्रग्स सप्लाई करता था। NCB ने इस सेलिब्रिटी के हाउस हेल्प को मलाड से गिरफ्तार भी कर लिया है। क्रूज ड्रग्स केस में जहां एक और बॉलीवुड एक्ट्रेस अनन्या पांडे से NCB सोमवार को तीसरी बार पूछताछ करेगी, वहीं ताजा रिपोर्ट्स इशारा कर रहे हैं कि अनन्या किसी ऐसे शख्स को जानती है जो आर्यन को ड्रग्स सप्लाई करता था। 2 दिनों तक 6.25 घंटे की पूछताछ में अनन्या ने जहां साफ शब्दों में यह कहा है कि उन्होंने कभी ड्रग्स नहीं लिया, वहीं आर्यन खान के साथ उनके ड्रग्स चैट कुछ और ही इशारा कर रहे हैं। यही नहीं, बताया जाता है कि आर्यन को ड्रग्स सप्लाई करने वाला यह इंसान किसी सेलिब्रिटी का नौकर था। गौरतलब है कि सोमवार को जहां अनन्या पांडे से एक बार फिर पूछताछ होगी, वहीं मंगलवार को हाईकोर्ट में आर्यन खान की जमानत याचिका पर भी सुनवाई होगी। NCB नहीं चाहती है कि आर्यन को बेल मिले। ऐसे में एजेंसी की कोशिश है कि सोमवार तक ऐसे पुख्ता सबूत जुटा सके जिसके बाद मंगलवार को कोर्ट में आर्यन की जमानत को सबूतों के साथ विरोध किया जा सके। गौरतलब है कि आर्यन खान को NCB ने 2 अक्टूबर की रात मुंबई से गोवा जा रही क्रूज में हिरासत में लिया था। उसके साथ 8 अन्य को भी हिरासत में लिया और फिर गिरफ्तार कर जेल के सलाखों के पीछे बंद कर दिया। आर्यन खान 30 अक्टूबर तक न्यायिक हिरासत में ऑर्थर रोड जेल में बंद है। गौर करने वाली बात यह है कि यदि सोमवार की पूछताछ में NCB को इस केस में अनन्या की भागीदारी के पक्के सबूत मिलते हैं तो वह उन्हें भी गिरफ्तार कर सकती है। Bureau report, public news.